जब किसी में अंत का भैसमा जाए जब किसी में अंत का भैसमा जाए जिसको देखनी है सिर्फ सुकूँ भरी दुनिया वो सक्स मतुरा ब्रिंदावन में आ जाए वो सक्स मतरा बंदावन में आ जाए और ये है कि ये मनु वैशाली करके कवित्री है उनका है तुम्हारे लिए उनका एक छोटा सा गीत है मैंने उसी से लिया है ये मतलब उसी की तर्स पे लिखा है और आप इसका मतलब रदीफ है तुम्हारे लिए उसको आप पकड़िएग जाने सार किया तनमन तुम्हारे लिए घर से भी कर ली अनबन तुम्हारे लिए उत्तर में हा या ना वो तुम्हारी मर्जी रही उत्तर में हा या ना वो तेरी मर्जी रही मैं प्रश्न में लाओंगा कंगन तुम्हारे लिए और जिसको दहली जबार की इजाजत न थी जिसको देहलीज पार की इजाजत न थी उसने लांगे हैं बंधन तुम्हारे लिए और जरूरतें भी छोड मिलने की हामी भरी आया मैं मिलने भी उपवन तुम्हारे लिए था वर्जित इस पर्स भी फल फूलों से मगर प्रिय फूल तोड़े हैं जबरन तुम्हारे लिए और एक ये रैप शा है मतलब सुद्ध हिंदी है आप समझिएगा साइद महावारत देखियो तो मैंने वहीं से मतलब सब्द लिए हैं निकल पड़ा मैं समझो किसी अग्यात वास में हतेली पे चिराग कदम मंजिल की तलाश में हुआ दिशा हीन किंतु हुआ मैंने राश नहीं क्यों निस्फलता के बहसे करूं मैं प्रयास नहीं न समझो न समझो लक्ष पे पहुँच कदमों को विराम होगा अस्सा मानने है समय फिर मंजिल भी नहीं नया ही आयाम होगा सामर्त है पर्याप्त फिर खड़ा किस साहता की आस में विजय तो है छुपी हुई मेरे ही द्रड आत्म विश्वास में और धर्म अधर्म का है खेलिये सारा मैं साह से सक्ती मैं किसी से नहारा विफलता के मारों ने प्रपंच से मारा विजय का तो मार गए हर एक नए प्रयाश में क्या ही लाव होगा मुझे किसी के विनास में और मोह प्रेम स्वार्त आदी सब का त्याग करना होगा जैसी भी परिस्तिती म्रत्यू से भी लड़ना होगा जिसने है कहा यथार्त ही कहा है वक्त से अधिक यहां कौन ही रहा है रहो तुम कुटिर मैया स्वर्णिम आवास में कुछ सेस नहीं रहना मर्डो उपरांत एक लाश में और यह आखरी है कि वो सब बता देगा तो राज रह से क्या रहेगा वो सब बता देगा तो राज रह से क्या रहेगा कुछ सच कुछ जूट कहेगा बस यही मलाल रहेगा वो सब बता देगा तो राज रह से क्या रहेगा कुछ जूट कुछ सच कहेगा बस यही मलाल रहेगा याद रहे जब भी मिलो उसके गले लग जाना पहले दिखेगी चहरे पे खुसी फिर कुछ ही देर में उसकी आँखों से लहू बहेगा और नस्दीक भी गए तो जान लेने तक को आतुर होगा बस प्यार से मना लेना देखना फिर तुम्ही को जान कहेगा और हतेली की लखीरे भी कमाल हैं देखो एक फकीर नai कहा था मुझसे इश्क नसीम में यह लड़का महबत में हार कर मरेगा यह लड़का महबत में हार कर मरेगा बहुत शुक्रिया झाल